बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है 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 अपका स्वागत है बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है साथी न्यूज ने ये अपील भी जारी की है कि ये जानकारी सोशल मीडिया के जरियर दी जाए कि सोनू तक ये पहुँच जाए बेखौफ पत्रुकारिता ने पत्रुकार की ले ली जान बीते दिन बेखौफ अपराधियों ने बेगो सराई के एक पत्रुकार की गोली मार कर जान ले ली मृतक के पर अजनों का खहना है कि सुभाश की जान चुनावी रंजश में गई है दरसर सुभाश कुमार अपने एक नस्दीकी को पंचायत में वार्ट सदसे का शुनाव लड़ने में मदद करते देखे गए थे जिसमें उस व्यक्ति को जीत मिली थी इससे प्रतिद्वंदी उनसे नाराज चल रहे थे तब ये बारदात की जब वो अपने गाउंस साखों में भोचखा कर घर वापस वाट रहे थे वहीं पुलिस सभी बंदूओं को ध्यान मिड़क कर मामले की जाच में जुट गई है बीपीसी प्रश्ण पत्रु लीक मामले में एक और गिरफतार बीपीसी सरसठवी पीटी परिक्षा में हुई धांदली के बाद लगातार छापिमारी के साथ पूछता जारी है इसी क्रम में SIT ने पटना के गदम खुआ की लंगर टोली गली से वीते दिन सौलवर अमित कुमार सिंग को गिरफतार किया वो मूल रूप से मध्यपूरा के सुखासन का रहने वाला है जानकारी के मताबिक पेपर लीक मामले में अब तक 9 लोगों को गिरफतार किया जा चुका है EOU के मताबिक जाच में पता चुला है कि अमित ने आनंद गौरव और अन्य अभियुकतों के साथ एक जगह बैठ कर प्रशन पत्र हल किया था प्रशन पत्र लीक होने और सौल्व करने के एवच में जो रुपे मिलने थे उसमें अमित का भी हिस्सा था बिहार सरकार इन लोगों को देगी 4 लाग की मुआफजा राशी बिहार के 16 जिलों में गुरुवार को आए तेज आंधी और ब्रशपात की वज़ों से 33 लोगों की जान चली गए जिसके बाद बिहार के मुखिमंत्री सहित देश की प्रिथान मंत्री ने मृतक के परिजनों की प्रतेश शोक संबेद ना जोताई है वहीं मुखिमंत्री ने ट्वीट करते वे लिखा कि राशी के 16 जिलों में आंधी और ब्रशपात से 33 लोगों की जान जाना दुखद है मृतकों की आश्रुतों को दतकाल 4-4 लाग रुपे अनुग्रह अनुदान देने और आंधी और ब्रशपात से हुई ग्रह शती और फसल शती का अंकलन कर प्रभावित परिवारों को जल से जल सहाइधा राशी प्लब धिकराने का निर्देश भी दिया गया है इसके साथ युन्हा ने खराब मौसम में पूरी तरह से संदर्गता बरतने के लिए कहा है कोरोना के मामले में उतार चुरहाब जारी देश के साथ-साथ बिहार में कोरोना संक्रुमन के मामले में स्थिरता बनी हुई है बिहार में भी ताजा रिपोर्ट के नजार स्थिती सामाने बनी हुई है ताजा आकडू पर नजल डाले तो राजुमे संक्रुमन की दर में कमी आई है राजुमे कोरोना आक्टिव केस की संख्या बीते दिन के पिछले 24 घंटे के आकडू के नजार 41 है वही राजुमे को 93,651 साम्पल की जाज की गई है जुसके बाद राजुमे 28 ने कोरोना की मामले सामने आ है जिसमें राजधानी पटना में 6 मामलों की पुष्टी हुई है वही एक कोरोना संक्रुमित वैशाली के है वही देश भर की बात करें तो आज जियानी की गुरिवार को जारी किये गए पिछले 24 घंटे के आकड़ों के मताबिक कोरोना के 23,23 मामले सामने आ है बिहार पुलिस मेंस असोसियेशन के अध्यक्ष को पट से किया गया भरखास्त बिहार सरकार लगातार भ्रष्ट अधिकारियों पर श्रिकन जाकसने के लिए छापे मारी कर रही है जो कि अवैध तरीके से आय प्राप्त करते हैं इसी कड़ी में आई से अधिक संपत्ती के मामले में बिहार पुलिस मेंस असोसियेशन के अध्यक्ष नरेंद्र कुमार धीरच और धीरच यादव को सेवा से बर खास्त कर दिया गया है आर्थिक अपराद अनुसंधान इकाई यानिकी ई-ओयू ने धीरच के कई ठेकानों पर श्रिकन पर श्रिकन जापे मारी की थी लापा लालो प्रसाद यादव के रेल मंतरी रहते रेलवे में बिना परिक्षा दिये कई लोगों की भरती का मामला था इस सिलसले में CBI ने लालो प्रसाद यादव के कई ठेकानों को खंगाला इसके बाद अब ये कहा जा रहा है कि जिन लोगों को लालो प्रसाद यादव ने बिना परिक्षा दिये रेलवे में नौकरी दिलाई थी लालो यादव ने उन अभ्यर्थियों से उनके बदले अपने नाम पर जमीन लिखवाई थी सीबी आई ने एफायार में लालो परिवार के चार सदसे के साथ जमीन दे कर नौकरी लेने वाले बारह व्यक्तियों का भी पूरा ब्योरा दिया है ये सारी जमीन पटना में ही है इनका कुल रखवा एक लाग पांच ज़ार दो सो बांडवे वर फुट है सर्किल रेट के अनसाल अभी इनकी कीवत 4,49,80,650 रुपे है भारतिय सम्विधान में नहीत मुल्यों को मजबूत करने को लेकर लंदन में बोले तेज़स्वी राधित सुप्रीमो लालुप्रिसाद यादव के बेटे और भिहार के नेता प्रतिपक्ष तेज़स्वी यादव 20 माई को बतौर नेता पहली बार अंतराश्य स्थर पर किसी सभा को संभोधित करते देखेगे इस कॉंफरेंस में कॉंग्रिस सांसत राहुल गांधी समेथ देश भर के कई नेता शामिल हुए तेज़स्वी यादव ने इस दौरान ट्वीट कर लिखा कि भारतिय स्वतंतरता के 55 वर्ष में हमें सम्विधान में नहीत मुल्यों को मजबूत करने की दिशा में और अधि से ही जुटे राजसभा अप चुनाव विधान परिसत चुनाव को छोड़ कर विकाश शील इंसान पार्टी के अध्यक्ष मुकेश सहनी का मिशन 2024 लोगसभा चुनाव का है भले ही अभी लोगसभा चुनाव में दो साल का वक्त हो लेकिन मुकेश सहनी इसकी तयारियों में अभी से जुटे हुए हैं इसको लेकर वियाईपी अध्यक्ष लगा तार नेताओं और कारेकरताओं से मिल रहे हैं इसे कड़ी में रविवार 22 माई को समस्तिपुर में वियाईपी कारियाले का उधगाटन करेंगे और कारेकरताओं से रूबरू होंगे हाल ही में ETV भारत में भी अपनी पार्टी को मजबूत करने का काम कर रहे हैं 27 माई को रिलीज होगी देहाती डिसको भारतिय सिनमा में शुरू से ही डांस का प्रमुख रोल रहा है इसी करब में भारतिय नृत को प्रमोट करने वाली फिल्म देहाती डिसको लोगों को इंटरेन करने के लिए इसी सिलसले में मशूर कोरियोग्राफर गनेश आचारे अभीनीत हिंदी डांस फिल्म देहाती डिसको के प्रमोशन के लिए बीते दिर मास्टर गनेश आचारे और सुपर डांसर चाप्र ट्री के फाइनलिस सक्षम शर्मा पटना आये थे ये फिल्म 27 माई को सिनमा घरों म किये एहम बदलाव के कारण 10 वी और 12 वी बोर्ट परिक्षा दो पर्ट में टर्म 1 और टर्म 2 में ली गई थी लेकिन 2023 में फिर एक ही बोर्ट की परिक्षा ली जाएगी पुर्व भारतिये खिलाडी का बयान किशन और धवन के लिए T20 टीम में नहीं है जगे भारतिये क्रुके टीम के पुर्फ बलेबाज आकास शोप्रा ने भारत की T20 टीम को लेकर बड़ी प्रतिक्रिया दी है ने यूट्यूब चानल पर बाचीत की दारान आकास शोप्रा ने कहा कि धवन और इशान किशन के लिए भारत की T20 टीम में जगे ही नहीं है उन्हाने कहा कि इशान किशन और शिखर धवन के लिए T20 टीम में कोई जगे नहीं है केर राहूल और रोहित शर्मा आप पारी के शिर्वात करेंगे आपके पास तीसरे नंबर पर विराज खोली है और उसके बाद सुरे कुमार यादव का नंबर आता है हारदिक पांडिया ने बापसी कर ली है और मैं उन्हें टीम में जगे दूँगा इसके लाव अरुशब पंथ भी है राहूल तुरुपाची को पांचवे नंबर के लिए सेलेक्ट किया जा सकता है कल हमारे तवारा पूछे गैस सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेट रहने के लिए हमारे यूटिव चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूले नहींवार